स्वागत है आपका Shail ki Rasoi में। आज हम बनाने वाले हैं फ्रेंड्स एक नई रेसिपी। तो वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा। आई होप आपको ज़रूर पसंद आएगा। और अगर आज की रेसिपी पसंद आए फ्रेंड्स तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। और जो फ्रेंड्स चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं।
आज हम बना रहे हैं फ्रेंड्स चावल की बहुत ही बेहतरीन रेसिपी। आपको यकीन नहीं हो पाएगा कि ये चावल से बनी हुई है। इतनी टेस्टी, इतनी हेल्दी बनती है, बनाना भी बहुत ही इजी है। बिल्कुल नई रेसिपी है, आप वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा। मात्र एक कप कच्चे चावल से आप इतनी अच्छी रेसिपी बनाकर तैयार कर सकते हैं। आप ये त्यौहार पे भी बना सकते हैं या आप किसी को बना के दे भी सकते हैं। आप जब तक नहीं बताएंगे कि ये चावल की बनी है, कोई नहीं पकड़ पाएगा कि ये चावल से बनी है, ये इतनी अच्छी बनती है। तो चलिए फिर फटाफट शुरू करते हैं फ्रेंड्स। देखते हैं chawal ki recipe बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। इसमें बाहर से आपको कोई भी सामान लाने की ज़रूरत नहीं है, बस आपके पास चावल चीनी है, आप उसी से इस रेसिपी को बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये बहुत अच्छी बनती है। अगर आप बनाए होंगे तो आपको पता होगा और नहीं बनाए होंगे तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप बनाएंगे तो आपको खुद पता चल जाएगा कि ये कितनी अच्छी बनती है और बिल्कुल खाने में इतनी अच्छी कि मुंह में डालते ही ये घुल जाएगी, इतनी सॉफ्ट बनती है कि मैं आपको क्या बताऊं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने लिया है फ्रेंड्स एक कटोरी चावल। तो चावल आप जो भी चावल लेना चाहें, मोटा पतला, डेली यूज में जो खाते हैं वो आप कोई सा भी चावल लीजिए। जितना बनाना होगा आप चावल की मात्रा उतना ही रखिएगा। पहली बार बना रहे हैं तो आप कम चावल से ही बनाइएगा। तो एक कटोरी चावल मैंने यहाँ लिया है, आप एक कटोरी चावल का बना के देखिएगा। अब इसमें डाल देंगे पानी और चावल को हम फूलने के लिए छोड़ देंगे कम से कम दो तीन घंटे, ताकि चावल जो है एकदम अच्छे से फूल जाए। चावल जब अच्छे से फूल जाएगा तभी आपकी ये रेसिपी जो है एकदम सॉफ्ट मुलायम बनेगी, खाने में बहुत टेस्टी बनेगी। तो चावल को एकदम अच्छे से फूलने के लिए छोड़ देंगे। तो चलिए चावल को फूलने देते हैं। चावल हमारा फूल गया। तीन चार घंटे के बाद मैंने इसे ओपन किया है तो ये देखिए चावल एकदम अच्छे से फूल गया है। तो चावल बहुत जल्दी फूल जाता है। तो ऐसे आप हाथ में तोड़ के देखेंगे हाथ से तो चावल दो टुकड़े तीन टुकड़े में हो जा रहे हैं, मतलब चावल एकदम अच्छे से हमारा फूल गया है। तब अब क्या करेंगे फ्रेंड्स कि चावल को एकदम अच्छे से हम धो लेंगे। तो दो तीन बार हमें चावल को हाथ से रगड़ के अच्छे से धो लेना है, क्योंकि जब चावल को हमने फूलने के लिए डाला था तो उस समय हमने चावल को नहीं धोया था, डायरेक्ट हम पानी में डाल दिए थे। इसलिए अब चावल को एकदम अच्छे से धो लेंगे। तो चलिए चावल को मैं पहले नल के नीचे रख के अच्छे से धो लेती हूँ। तो चावल को मैंने धो लिया। अब क्या करेंगे कि एक मिक्सी जार लेंगे और मिक्सी जार में हम इस चावल को पूरा डाल देंगे अच्छे से।
तो मैंने यहाँ जार बड़ा वाला लिया है क्योंकि छोटे वाले में गिर जाएगा, इसलिए मैंने बड़ा वाला जार लिया है। तो पूरा चावल मैंने जार में डाल दिया, आप देख रहे हैं। अब थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे। तो आप देख रहे होंगे गिलास एकदम छोटी गिलास है, उससे मैंने आधी गिलास इसमें पानी डाला है। तो पानी ज़्यादा मत डालिएगा, नहीं तो फिर पतला हो जाएगा तो बनाते नहीं बनेगा। अब इसका ढक्कन लगा के हम फटाफट से इसे पीस लेते हैं। तो चलिए इसे पीस लेंगे। तो ये एकदम महीन इसे नहीं पीसना है हमें, हल्की सी दरदरी रहेगी तो भी चलेगी। तो ये देखिए मैंने पीस लिया। तो हाथ से जैसे आप छू के देखेंगे तो ये थोड़ी आपको दरदरी सी लगेगी, जैसे स्क्रब रहता है बिल्कुल उसी तरीके से हाथ से आप छुएंगे तो आपको महसूस हो जाएगा। तो ये हमारा एकदम अच्छे से पीस कर तैयार हो गया। अब इसमें हमें पानी नहीं मिलाना है, नहीं तो फिर ये एकदम पतला हो जाएगा। तो ये देखिए मैं हाथ से छू रही हूँ, तो बस इतना ही रखिएगा इसे। जैसे हाथ से छुएंगे तो आपको लगेगा एकदम थोड़ा सा दरदरा टाइप से। तो ये हमारा पीस कर अच्छे से तैयार हो गया। अब इस घोल को हम क्या करेंगे फ्रेंड्स कि एक गिलास में डाल लेंगे ताकि बनाते बने हमें। तो चलिए इसे मैं एक गिलास में पहले अच्छे से पूरा डाल देती हूँ। तो ऐसे हमें गिलास में डाल देना है। आप किसी भी चीज़ में मतलब डाल सकते हैं, कटोरी में, कप में, किसी भी चीज़ में डाल लीजिए जिससे आपको बनाते बने। अब यहाँ मैंने गैस ऑन करके कढ़ाई चढ़ा दी, आप देख रहे होंगे। और कढ़ाई में मैंने डाल दिया है घी। तो घी मैंने एक कटोरी डाला है। इस रेसिपी को घी से बनाएंगे तभी ये बहुत टेस्टी बनेगी। तो घी जैसे हमारा गर्म होगा उसके बाद हम बनाना स्टार्ट करेंगे। तो इस तरह का आपको लेना है, ये देखिए। और आप चाहें तो ये कद्दूकस करने वाला है, इसमें भी बना सकते हैं। अगर इस तरीके का आपके पास नहीं है तो आप कद्दूकस करने वाला ले लीजिएगा, मतलब जिसमें भी छेद छेद हो, जिससे मैं आप डालें तो नीचे गिरे, तो आप उसे ले सकते हैं। तो चलिए जैसे हमारा घी गर्म होगा तो गैस को हम कम कर देंगे। तो जब बनाते समय हमें गैस को एकदम धीमा कर देना है। जब पूरा डाल लेंगे तो गैस को फिर मीडियम कर देंगे ताकि अच्छे से ये बन जाए। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैं आपको दिखा देती हूँ कि किस तरीके से हमें बनाना है। तो जैसे हम बूंदी बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही हमें इसे बनाना है। तो बूंदी हम बनाते हैं तो जैसे अलग-अलग बनाते हैं, ऐसे घुमाते जाते हैं, लेकिन यहाँ आप एक जगह भी रखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगा क्योंकि इसे हमें बाद में फिर से पीसना ही है। तो ऐसे गिलास से उसके ऊपर डाल दें, उसके बाद फिर चम्मच से आप प्रेस करेंगे तो नीचे वो फटाफट से गिरते जाएगा, मतलब जल्दी से हो जाएगा। तो ये देखिए, और गैस को मैंने अभी धीमा रखा है। तो जब पूरा डाल लूँगी उसके बाद में गैस को थोड़ा सा हम तेज़ कर देंगे। तो ऐसे डालते जाइए गिलास से और चम्मच से प्रेस करते जाइए। बहुत आसान है फ्रेंड्स बनाना, कोई भी आराम से बना लेगा और बिगड़ने का इसमें कोई भी चांस नहीं है। आप कैसे भी बनाइए बिगड़ेगा नहीं, अच्छा ही बनेगा।
तो ऐसे गिलास से डालते जाएं। तो कढ़ाई का जितना स्पेस है उतना ही डालिएगा। अगर छोटी कढ़ाई है तो दो बार कर लीजिएगा, अगर बड़ी है तो फिर एक बार में भी हो जाएगा। तो ऐसे डाल डाल के चम्मच से हमें ऐसे प्रेस करते जाना है। इसके बाद इसे हमें अच्छे से ब्राउन होते तक हमें इसे तलना है। एकदम कलर गोल्डन हो जाना चाहिए, तभी आप रेसिपी बनाएंगे तो उस रेसिपी का कलर भी बहुत अच्छा आएगा। और चावल का कच्चापन नहीं रहना चाहिए, इसीलिए हमें इसे अच्छे से ब्राउन होते तक तलना है। तो मैंने डाल दिया, ये देखिए। अब गैस को मैंने तेज़ कर दिया ताकि जल्दी से ये अच्छे से फ्राई हो जाए ये। उसके बाद जो थोड़ा बचा है उसको दोबारा में कर लेंगे, या फिर आ जाएगा तो एक बार में ही मैं इसे डाल दूँगी। तो एक साइड का जैसे ही थोड़ा सा लगे कि सिक जाए तो फिर आपको धीरे से इसको पलट देना है। डालते के साथ इसे हमें चम्मच नहीं लगाना है। तो अभी देख रहे होंगे आप, अभी सोच रहे होंगे आप कि पता नहीं मैं क्या बनाने वाली हूँ, इसका क्या बनेगा। लेकिन आप बनने के बाद आगे देखिएगा फ्रेंड्स, आपको यकीन नहीं होगा कि ये चावल का बनकर इतना अच्छे से तैयार हो गया है। तो ऐसे फटाफट से उलट पलट के उलट पलट के इसे हमें सेंकते जाना है अच्छे से। अभी तो इस ये एकदम आपको वाइट वाइट दिख रहा है। तो ये देखिए कलर इसका अब चेंज होने लगा। तो इसी तरीके से हमें इसे ब्राउन होते तक अच्छे से तलना है ताकि कच्चा ना रहे। अब ऐसे निकालते जाएंगे ताकि जो एक्स्ट्रा तेल है वो कढ़ाई में वापस से चले जाए। ये देखिए, आप किसी पेपर के ऊपर भी निकाल सकते हैं। तो पूरा पहले चलिए मैं निकाल लेती हूँ, उसके बाद जो बचा है उसे भी हम इसे इसी तरीके से हमें फ्राई करना है। ये देखिए, तो ऐसे उलट पलट करके अच्छे से फ्राई कीजिएगा। तो पूरा पहले मैं आराम से निकाल लेती हूँ, फिर दूसरा बार जो थोड़ा सा बचा है उसे भी फटाफट से हम इसी तरीके से गोल्डन फ्राई कर लेंगे। और उसके बाद इसे हम अच्छे से ठंडा होने देंगे, क्योंकि ठंडा होने के बाद में ही हमें इसकी रेसिपी बनानी है, गरम गरम में नहीं बनाना है। तो आप एक बार फ्रेंड्स ज़रूर बनाकर देखिएगा इस chawal ki recipe को, बहुत ही अच्छी लगती है खाने में ये, और हेल्दी भी होती है क्योंकि हमने इसमें घी डाला है, ड्राई फ्रूट्स डालेंगे तो ये स्वाभाविक है, एकदम हेल्दी हो जाएगी। तो पूरा मैंने निकाल लिया, ये देखिए। तो घी जो है वापस से पूरा कढ़ाई में चले गया और इतना घी भी नहीं लगता। अभी दोबारा हम इसमें बनाएंगे तो भी घी पूरा बच जाएगा, घी ज़्यादा ये नहीं सोखता। ऐसा नहीं कि घी डाले तो पूरा घी ख़त्म हो गया, ऐसा भी नहीं। फिर वापस से जो घी बचेगा उसको आप पराठे बना सकते हैं या किसी भी चीज़ में यूज़ कर सकते हैं।
तो गैस को फिर से कम किया। जब भी डालेंगे तो गैस को हमें कम कर देना है। और ये देखिए आधे गिलास से थोड़ा कम बचा है, तो इस दूसरे बार भी मैं इसी तरीके से बना लेती हूँ फटाफट से। तो आप देख रहे होंगे अभी बनाना एकदम इजी है इसे। बस एक कटोरी चावल लेना है हमें, उसे फूलने के लिए डाल देना है। इसके बाद उसमें थोड़ा सा पानी डाल के मिक्सी में हमें अच्छे से पीस लेना है। पीसने के बाद हमें इस तरह से उसे ऐसे छान के अच्छे से बना लेना है ब्राउन होते तक। उसके बाद में ठंडा होने के बाद में वापस से उसे हमें फिर से पीस के पाउडर बनाना है। जैसे एक बार तो हमने चावल का बनाया पीस के, उसके बाद हमें फिर से उसका पाउडर बनाना है। उसके बाद हमारी रेसिपी फिर बनकर तैयार होगी। अगर आपके पास कोई जाली वाला बड़ा बर्तन है तो उसमें एक बार में डालिएगा तो अच्छे से और जल्दी जल्दी हो जाएगा। मेरे पास यही था फ्रेंड्स, तो मैं इसी में बना रही हूँ। ये देखिए इसमें भी बहुत अच्छे से बन जाता है। अगर आपके पास कुछ ना हो तो परेशान मत होइएगा, आप इस तरह तरीके से बना लीजिएगा। ये देखिए फिर से डाला, फिर से चम्मच से प्रेस कर देंगे और इसे भी हम फटाफट से ब्राउन होते तक जल्दी से इसे हम तल के निकाल लेंगे। तो गैस अभी कम है, जैसे ही पूरा मैं डालूंगी तो गैस को फिर से तेज़ कर दूंगी और इसे हम पंखे के नीचे रख देंगे। जब ठंडा हो जाएगा तो इसे हमें हाथ से छोटे-छोटे टुकड़े कर देने हैं ताकि मिक्सी जार में हम डालें तो ये जल्दी से पीस कर तैयार हो जाए। तो ये मैंने डाल दिया। अभी आपको ये रोटी जैसे दिख रहा होगा। फिर इसे हम पलट देंगे धीरे-धीरे से करके। तो ये जब आप फ्राई कर लेंगे तो ये एकदम कुरकुरी सी हो जाती है। इधर मैंने थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स लिया है, उसे भी हम इसमें डाल के हल्का सा भून लेंगे ताकि इसका टेस्ट जो है और बढ़ जाए। तो मैंने थोड़ा सा बादाम लिया है, थोड़ा सा मैंने किशमिश लिया है। आप अपने पसंद के अनुसार आपको जो भी पसंद हो आप ले लीजिएगा। और दो इलायची लिया है मैंने, हरी इलायची, जिसे हमें चाशनी में डालनी है। तो इसे भी मैं हल्का सा ऐसे भून के तुरंत निकाल लूँगी। तो डालने के बाद ड्राई फ्रूट्स को तुरंत निकाल लीजिएगा। ये गरम गरम ते इस घी में जैसे आप डालेंगे तो ये तुरंत से फ्राई हो जाते हैं, इसमें टाइम नहीं लगता फ्राई होने में। तो इसे भी एक प्लेट में हम फटाफट से निकाल लेंगे। इसके बाद हमने जो चावल का तल के तैयार किया उसे ठंडा होने देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स ठंडा हो गया। ठंडा होने के बाद में मैंने इसे टुकड़े टुकड़े कर दिए। ये देखिए ये एकदम कुरकुरी सी बनकर तैयार हो गई है।
तो हमें गरम में नहीं पीसना है। गरम में आप पीसेंगे तो इसका फिर पाउडर बनकर तैयार नहीं होगा, इसलिए ठंडा करके ही हमें इसे पीसना है। तो चलिए फिर से हम एक जार लेंगे और जार में इसे हम डाल के अच्छे से इसका पाउडर बना लेंगे। तो अभी अब यहाँ हमें पानी इसमें ऐड नहीं करनी है, इसे हमें एकदम पाउडर बनाना है। तो ऐसे हाथ से छोटे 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 टुकड़े कर लीजिएगा तो इससे क्या होगा कि ये बहुत जल्दी पीस कर तैयार हो जाएगा। तो ये एकदम ठंडा हो गया है, मैंने इसे पंखे के नीचे रखा था तो 10 मिनट में ये ठंडा हो गया। अब यहाँ लिया मैंने मिक्सी जार, तो ये छोटा वाला मैंने लिया है, इसी में आ जाएगा। तो मैं एक बार में ही पीस ले लूँगी, नहीं तो फिर दो बार में इसे पीस लूँगी। तो चलिए फटाफट से इसे पीस लेते हैं। तो पीसने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि किस तरह का पाउडर हमें बनाना है। आप इस रेसिपी को फ्रेंड्स आराम से आधे घंटे में बनाकर तैयार कर लेंगे। आप किसी भी त्यौहार में बनाकर देखिएगा, इसमें ना आपको मावा की ज़रूरत है, ना आपको दूध की ज़रूरत है। मैं बिना दूध के बनाने वाली हूँ और बिना मावा के बनाने वाली हूँ। तो मैंने डाल दिया इसमें। अब इसका ढक्कन लगा के हम पीस लेंगे। तो मिक्सी को लगातार मत चलाइएगा, जैसे चालू करके फिर बीच में बंद फिर चालू, ऐसा करके मतलब पीसना है हमें। तो ये देखिए, ये पीस कर हमारा तैयार हो गया। पीसेंगे आप तो भी ये थोड़ी सी हल्की आपको दरदरी लगेगी। जैसे हम चूरमा बनाते हैं, चूरमा का लड्डू, बिल्कुल वही आपको अभी दिख रहा होगा। ये देखिए, तो चूरमा का लड्डू भी हम बनाते हैं तो इसी तरीके का पीस कर हमें तैयार करना पड़ता है। तो इसे मैंने एक थाली में पूरा निकाल लिया। तो अच्छे से हमें निकाल लेना है। इसके बाद अब हम बनाएंगे फ्रेंड्स चाशनी। और चाशनी बनाने के बाद में मैं आपको फिर बताऊंगी कि किस तरह से हमें इसे बनाकर किस मतलब बनाना है, हमारी कौन सी रेसिपी बनकर तैयार होगी। तो पहले अच्छे से निकाल लेंगे, क्योंकि घी की वजह से जार में थोड़ा चिपक जाता है, तो चम्मच से अच्छे से हमें निकाल लेना है इसे। तो पूरा निकाल लिया। अब एक कढ़ाई लेंगे चाशनी के लिए। तो चलिए अब गैस की तरफ चलते हैं। तो यहाँ मैंने गैस को चालू किया और एक कढ़ाई चढ़ा दी। अब इसमें डालेंगे चीनी। तो आधी कटोरी मैंने चीनी लिया है। इतना में ही मीठा अच्छे से हो जाएगा, ज़्यादा मत डालिएगा, ज़्यादा मीठा मीठा भी अच्छा नहीं लगता। अब इसमें डाल देंगे आधी कटोरी पानी। तो जितना चीनी लिया था उतना ही पानी डाला। अब इसे हम चीनी को अच्छे से घुलने देंगे। गैस को कर देंगे मीडियम, ताकि चीनी जो है अच्छे से घुल जाए। तो हमें एक तार दो तार की चाशनी नहीं बनानी है फ्रेंड्स, बस आप हाथों में लेके देखिएगा, जब आपको थोड़ा सा चिपचिपा सा लगे तो आप समझ जाइए कि चाशनी जो है वो बनकर तैयार हो गया है।
क्योंकि आप एक तार दो तार की चाशनी करेंगे तो फिर जो आप रेसिपी बनाएंगे तो वो कड़ी बन जाएगी, हार्ड बन जाएगी। इसलिए हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना है, बस हाथ में लेके देखेंगे तो आपको खुद पता चल जाएगा कि चाशनी जो है वो बनकर तैयार हो गई है। चिपचिपा सा आपको लगेगा, तो उतना ही हमें इसे रखना है। अब यहाँ डाल देंगे हरी इलायची। तो दो इलायची मैंने लिया है, इसे इस तरह से उसके दाने हम डाल देंगे तो इससे क्या है कि बहुत अच्छा टेस्ट आ जाएगा। अगर आपके पास इलायची पाउडर हो तो आप इलायची पाउडर डाल दीजिएगा, या फिर इस तरह से इलायची को ऐसे तोड़ के डाल दीजिएगा। तो दो इलायची मैंने लिया है, दोनों को डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे और ऐसे बीच बीच में चलाते जाएंगे ताकि चीनी जो है वो नीचे जले नहीं। तो आप देख रहे होंगे चीनी में एकदम अच्छे से उबाल आ रहा है और ऐसे हाथ में लेके बीच बीच में देखते रहिएगा तो आपको खुद पता चल जाएगा। जैसे मैं देख रही हूँ बिल्कुल वैसे ही देखिएगा। तो अब ज़्यादा नहीं पकाना है, ये हमारी चाशनी जो है बनकर तैयार हो गई तैयार हो गई है। अब क्या करेंगे हम कि जो हमने चावल का पाउडर बनाया है उसे हमें इस गरम गरम चाशनी में डालनी है। तो ये देखिए चाशनी को बस आप ऐसे करके देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। तो इससे ज़्यादा हम करेंगे तो फिर हमारी रेसिपी जो है वो अच्छी नहीं बनेगी। बस इतना ही हमें इसे पकाना है। तो एकदम अच्छे से ये पक गया है। ये देखिए आप उंगली देख रहे होंगे, दोनों उंगली को आप ऐसे सटाएंगे तो हल्का सा आपको चिपकने जैसा लगेगा। तो चलिए इसमें फटाफट से हम जो चावल का पाउडर है उसे डाल देंगे और डाल के इसे हमें अच्छे से चाशनी में मिक्स कर देना है और इसे हमें तब तक पकाना है जब तक ये एकदम कढ़ाई छोड़ने न लगे। आप जैसे ऐसे चलाते जाएंगे तो आपको खुद लगेगा कि ये एकदम कढ़ाई छोड़ रहा है और एक डो जैसा तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए अभी आपको गीला गीला सा लग रहा होगा, लेकिन आप लगातार चलाते जाएंगे तो ये एकदम डो जैसा बन जाएगा। अब यही डाल देंगे हम ड्राई फ्रूट्स जो हमने लिया है, बादाम किशमिश, उसे हमें डाल देना है। और ये देखिए जैसे हमने चाशनी में ये पाउडर डाला और ये ड्राई होने लगा, एकदम अभी आपको हलवा जैसे दिख रहा होगा ये। तो ऐसे आप चलाते जाइए एकदम से, और ज़्यादा इसे हमें एकदम सूखा नहीं करना है क्योंकि इसे हमें जमाना है, तो एकदम हमें ड्राई भी नहीं करना है। अब गैस को बंद कर देंगे। जैसे आप चाशनी में डालेंगे फ्रेंड्स ये फटाफट से एकदम ड्राई होने लगता है। तो जिस बर्तन में आपको जमाना हो उसमें थोड़ा सा घी लगा लीजिएगा। तो मैंने यहाँ एक छोटी प्लेट ली है, आपको जिसमें जमाना होगा आप उसमें हल्का सा घी लगा लीजिएगा। तो पूरा पहले इसमें डाल देंगे और डालने के बाद में इसे हम अच्छे से सेट कर देंगे। तो गरम-गरम में ही हमें इसे जमाना है।
इसके बाद इसे हम ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद में फिर हम इसमें कट लगाएंगे। तो ये हमारी chawal ki barfi बनकर तैयार होगी फ्रेंड्स, जो kaju katli को भी टक्कर देगी। आपको लगेगा नहीं कि ये chawal ki barfi बनी है, ये इतनी अच्छी बनती है। और ना इसमें हमने मावा मिलाया ना दूध मिलाया, सिर्फ चावल, घी और चीनी, तीन चीज़ हमने लिया और तीन चीज़ से आप देखेंगे कि ये कितनी अच्छी बनकर तैयार होगी। तो मैंने इसे आधे में फैलाया है क्योंकि पूरे में फैलाती तो ये थोड़ा पतला हो जाता, इसलिए मैंने इसे आधे में ही सेट कर दिया है। तो चम्मच से ऐसे आप प्रेस करेंगे तो ये बहुत अच्छे से एकदम प्रेस करे करते जाएंगे तो ये एकदम अच्छे से सेट हो जाता है। ये देखिए, तो आधे में मैंने इसे अच्छे से सेट कर दिया। अब इसे ठंडा होने देंगे। अगर आपको जल्दी है तो आप फ्रिज में 10-15 मिनट के लिए रख दें। 10-15 मिनट में ये एकदम सेट हो जाता है। और ऐसे बाहर रखेंगे तो कम से कम इसे 20-25 मिनट छोड़ दीजिएगा। तो चलिए इसे अब ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद में मैं आपको कट करके दिखाऊंगी फ्रेंड्स कि हमारी chawal ki barfi किस तरह से बनकर तैयार हुई है। आपको मैं तोड़ के भी दिखाऊंगी कि ये कितनी सॉफ्ट, कितनी मुलायम बनी है। आप देख रहे होंगे ये कितना सुंदर दिख रहा है, देखने में कहीं से नहीं लग रहा कि ये चावल का बना है। तो ये ठंडा हो गया फ्रेंड्स। मैंने इसे 10 मिनट के लिए फ्रीज में रखा था ताकि मैं जल्दी से कट करके आपको दिखा लूँ। अब चलिए कट कर लेते हैं। तो कट आप अपने पसंद के अनुसार करिएगा, आपको जैसा पसंद हो आप उतना बड़ा साइज रखिएगा। तो मैं इसे चौकोन चौकोन कट कर रही हूँ। आप चाहें तो kaju katli के शेप में भी कट कर सकते हैं। चाकू आप ध्यान से देखिए फ्रेंड्स, चाकू कितना आसानी से अंदर जा रहा है, मतलब ये एकदम सॉफ्ट बना है। अगर चाशनी हमने थोड़ा भी कड़क कर दी होती तो फिर ये अच्छे से नहीं कटता। बस इसमें चाशनी का आपको ध्यान रखना है, बाकी इसमें बिगड़ने का कोई डर नहीं है। तो चलिए एक पीस आपको मैं पहले निकाल के दिखाऊंगी कि कैसी बनी है ये। कलर आप देख रहे होंगे कितना सुंदर कलर दिख रहा है, ना इसमें हमने कलर डाला ना कुछ भी। तो ये देखिए मैंने एक पीस निकाला, पास से आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी chawal ki barfi बनकर तैयार हो गई। आप इसे किसी डब्बे में डालकर किसी को देंगे तो कोई समझ नहीं पाएगा कि ये चावल की mithai बनी हुई है। तो मैं इसे एक डब्बे में ही डाल रही हूँ। ये देखिए, तो डब्बे में मैंने इस तरह से रख दिया है, आपको पास से दिखाती हूँ। और ये हमारी चावल की kaju katli बनकर तैयार हो गई। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैं एक पीस आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ कि कितनी मुलायम बनी है। आप खाएंगे तो मुंह में घुल जाएगी, आपको पता भी नहीं चलेगा। ऐसे आप ढक्कन लगा के किसी को पकड़ाएं तो कोई भी सोचेगा कि आप मार्केट से ख़रीद के इस mithai को दे रहे हैं।
तो ये देखिए, और ये ख़राब भी नहीं होती, इसे आप बनाकर आप आठ से दस दिन तक खा सकते हैं। ये ख़राब बिल्कुल नहीं होगी क्योंकि हमने चावल को बहुत अच्छे से पीसा है, फ्राई किया है, उसके बाद बनाया है, तो ये जल्दी ख़राब नहीं होती। तोड़ के आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी आसानी से ये टूट रही है। इसे कोई भी आराम से खा सकता है, थोड़ी भी कड़क नहीं बनी है, एकदम मुलायम है। और इस ये आठ दिन तक भी इसी तरीके से आप इसको कैसे भी आप रखें तो ये ये एकदम मुलायम ही रहेगी, ये बिल्कुल कड़क नहीं होती। तो ये हमारी chawal ki recipe बनकर तैयार हो गई। आई होप आपको ज़रूर पसंद आएगी। और अगर आज की रेसिपी पसंद आए फ्रेंड्स तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। और जो फ्रेंड्स चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा फ्रेंड्स।